हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ अंजली और अंजली अमीटमी किचिन में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम बनाएंगे आमचूर पाउडर की खट्टी मीटी चट्नी पहले मैंने आमचूर की जो साबुद वाली जो खटाई आती है उसकी मैंने चट्नी की रेस्पी आपक कचोड़ी पकोड़ा टिकी या किसी भी चाट के साथ आप इसको इंजॉई कर सकते हैं तो चलिए फिर हम रेस्पी स्टार्ट करते हैं इसके लिए मैंने बन फूर्थ कप ले लिया है आमचूर पाउडर और इसमें हम दो कप पानी डालेंगे पानी हम थोड़ा थोड़ा ड थोड़ा पतला रखना है तो आप इसको पानी की मातरा को बढ़ा भी सकते हैं क्योंकि ये चटनी को हमें काफी देर तक पकाना है तो इसलिए हमें इसमें ज्यादा ही पानी डालेंगे तो वन फूर्थ कप आमचूर पाउडर के लिए मैंने दो कप पानी का इस्तेमाल किया दूर्प पानी डाल दिया और अक्छा से मैंने इसको मिक्स कर लिया है इसमें एक ऑब लंट नहीं बचे would इस method को हमें gas on करने से पहले ही करना है उसके बाद हम gas on करेंगे और उसमें हम अपने इस चत्नी को हम रख देंगे और उसमें हमें एक boil आने देंगे जब हमारी चत्नी में boil आ जाएगा तो हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे देखिए हमारी चटनी में बॉइल आ गया है मैंने इसमें डालाया आदा चोटी चम्मच साधा नमक जो सफेद नमक होता है और आदा चोटी चम्मच मैंने डालाया काला नमक आदा चोटी चम्मच मैंने डालाया गरम मसाला एक चम्मच भुना जीरा पाउडर फिर मैंने लाल मिर्च पाउडर जिसमें मैंने 1.5 опред मेने लाल मिर्च डाली है तेकी वाली और 1 teaspoon मैंने कस्मीरी लाल मिर्च डाली है तक अमारी चट्न में बहुत अच्छा कलार आए अगर आप चाहे तो इसमें food color भी डाल सकते हैं फिर मैंने इसमें डाल दिया है half tea spoon dry ginger powder यानि की soat और मैंने एक चमब डाल दिया है इसमें soft मैंने sabus soft इसमें डाली है सबी चीजों को हम अच्छे से mix कर देंगे तक इसमें एक भी lumps ना रहे हैं देखे मैंने इसको अच्छे से mix कर दिया अब इसको हम गैस को slow कर देंगे और बिल्कुल हम इसको slow gas में इसको हम 15-20 मिर्ट तक पकने देंगे हम अपने चट्नी को जतना ज्यादा पकाएंगे उतना यह अच्छी हमारी चट्नी का टेस्ट आएगा पर इसको इसक और यह मैंने कर देंदा रहें को उच्छी नफलय मुद्स अब और देंगे और इसको जबद देंगे तक हमारी चट्नीओ इसमें और इसमें एके च्छी तेस्ट देखें फिर जब यह 15-20 मिनट तक हमारी चटनी पक जाएगी तब हमने इसमें डाले हैं मास्क मैरन सीट यानि कि जिसे हम मगज कहते हैं खरबूजे की बीज उसको हम डाल देंगे और इसको हम 3-4 मिनट तक और पकने देंगे फ्रेंट्स यह चटनी बहुती जल्दी बनके तयार हो जाती है और बहुती टेस्टी बनके तयार होती है देखिए 4-5 मिनट हो गए हैं और हमारी चटनी भी अच्छी गाड़ी हो गई है अगर आप इसको और गाड़ी करना चाहते हैं तो आप इसको थोड़ी दिर आप पका अगर आप इससे थोड़े सा पतली रखना चाहते तो आप इसमें पानी और मिला दीजिए चटनी यह हमारी जो है अभी ठंडी होएगी तो और भी यह गाड़ी हो जाएगी इसलिए हम गैस बंद कर देंगे और इसको हम ठंडा होने देंगे जब यह ठंडी हो जाएगी तो इसको हम किसी भी एक काच के जार में भरके रख लेंगे और इसको आप फ्रिज में रखे आप दो तीन महीने तक आप इसको यूज कर सकते हैं यह बिल्कुल भी खरापनी होगी जब भी आपका चाट खाने का मन हो तब यह चटनी यूज कर सकते हैं अगर आपको यह वीडि को सबस्क्राइब कर दो